हाई दोस्तो मैं जिबन जुती आप लोगों को आपके स्टॉक मार्केट चैनल में स्वागत कर रहा हूँ दोस्तो आप लोगों को मैंने ये चैनल के जरियार में स्टॉक मार्केट के इंफर्मेशन उसके अपडेट और उसका डिटेल से यार करूँगा तो दोस्तो आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैंने जब न्यू वीडियो अप्लोड करूँगा आपके पास वीडियो पहंच जाएगा सबसे पहले दोस्तो हम यह वीडियो में कॉंजुम्शन सेक्टर के बारे में बात करने जा रहे हैं देखें दोस्तो कॉंजूम्शन से पुछ मंस से धीरे यही घूम रहा था यहां इस धीरे-धीरे नीचे की तरफ आया फिर ऊपर की तरफ गया जो जो डबल टॉप का लेबूल आया यह से फिर से निचे आ गया और अभी फिर से उपर गया यह अल्मस्ट उसी डबल टॉक का लेबुल पर ही है और यहां से धीरे-धीरे निचे की तरफ आ रहा था लेकिन आज यह जो कैंडल बनाया है यह उपर जाने की सिगनाल दे रहा है तो दोस्तों यह कॉंजुम्शन सेक्ट यह 5152 लेबुल को क्रॉस करके उपर की तरफ चला जाएगा तो फिर यह कॉंजुम्शन सेक्टर आल टाइम हाय को जाएगा तो चलिए दोस्तों हम यहां पे रिट्रेस्मेंट लाइन ड्रॉ करके देखते हैं कि अगर यह उपर की तरफ जाता है तो कितना उपर जा सकता है देखें दोस्तों और उसका 61.8% लेबुल हमारे और अगला टारगेट रहेगा जो आ रहा है फाइक थाउसेंट 380 पे तो अगर यह डॉबल टॉप का लेबुल को क्रॉस करके उपर की तरफ जाता है तो हमारे अगला टारगेट रहेगा 5380 दोस्तों यह था कॉंजुम्शन सेक्टर का अनालिसिस अगर आप लोग को और किसी स्टॉक के बारे में अनालिसिस करना है आप मुझे कमेंट सेक्शन पर लिख के भेज़ दीजे मैं वह अनालिसिस करके आपको रिप्लाई कर दूगा थैंक्यू